आयुर्वेट समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारे चैनल आजी सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो शरीर के किसी भी हिस्से में उठने वाली गांट या रसौली एक ऐसा माने लक्षन है जिसे गंबीरता से आपको लेना ही चाहिए ये गठाने पस या टीवी से लेकर कैंसर तक की बिमारियों के सुचप हो सकती हैं गठान अत्वा ठीक नहीं होने वाला च्छाला वे ऐसा माने आंत्रिक या वाई रक्तस्राव कैंसर की कारण हो सकते हैं जरूरी नहीं है कि शरीर में उठने वाली हर गांट कैंसर हो लेकिन अधिकांस कैंसर रहित गठाने किसी उपचार योग साधरन बिमारी की वज़े से ही होती हैं लेकिन फिर भी इस बारे में साबधानी आपको बरतनी चाहिए इस प्रकार की किसी भी गठान की जाच अत्यंत आविशक है ताकि समय रहते निदान और इलाज शुरू हो सके चुकि लगवक सारी गठाने शुरू में बेदना हीन होती हैं यानि कि उनमें दर्द नहीं होता है इसलिए अधिकांश व्यक्ति ना और जटिल हो जाता है कैंसर की गठानों का तो शुरूआती अवस्था में लाज होना और भी जरूरी होता है कैंसर का शुरूआती दोर में लाज हो जाए तो मरीज के पूरी तरह से ठीक होने की संभावनाएं 100% बढ़ जाती है यदि आपके शरीर में भी किसी भी किसम की गांट है तो उसके लिए ये चिकित साचाय किसी भी कारण से हो सफल जरूर होती है दोस्तो अगर आप घर पर किसी भी गांट को खत्म करना चाते हैं तो आपको कचनार की चाल और गोरक मुंडी आपके लिए बेहद फाइदे मंद होगा ये दोनों जड़ी बूटियां एक इंच से दो इंच तक मोटी हो बहुत पतली या बहुत मोटी टेहनी की चाल आपको नहीं लेनी है अब गोरक मुंडी का पोधा जो आपको आसानी से नहीं मिलता है इसे जड़ी बूटी बेशने वालों से आप खरीदें या आप अपने पंसारी से इसको ले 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 अब इसको प्रियोग कैसे करना है जड़ा देख लीजिए प्रियोग के लिए कचनार की जो ताजा चाल है उसे पच्ची से तीस ग्राम ये सूप कर पंदर ग्राम के करीब हो जाएगी इसको मोटा मोटा कूट लीजिए एक गलास पानी में इसको उबालिए जब दो मिनिट तब ये उबल जाए तब इसमें एक चम्मच गोरक मुंडी यानि की मोटी, कुटी और पिसी हुई होनी चीए गोरक मुंडी डाल लीजिए अब इसे एक मिनिट तक फिर उबलने दें और उसके बाद छान लें हलका गरम रह जाए तो आप इसे पी लें, ध्यान दें, ये कड़वा है परंतु चमतकारी है, गाट कैसी ही हो तो ये आपको बहुत फायदा पहुचाएगी, कभी भी असफल नहीं होगी, अधिक लाब के लिए दिन में दो बार आप इसे ले सकते हैं, लंबे समय तक लेने से ही आपको लाब होगा, 20-25 दिन तक आपको कोई लाब नहीं होगा, तो निराश होकर इसको बीच में नहीं छोड़ना है, आपको इसका प्रियोग करते रहना है, गाट को घुलने में कचनार पेड की चाल बहुत अच्छा काम करती है, आयरुवेद में कचनार गुगल इसी म पुल्टिस बना कर लगाने से ना पकने वाली गांट पक कर फूट जाती है और दर्द कम होता है, दूसरा प्रियोग देख लीजिया, आंकडे के दूद में मिट्टी बिगो कर लेब करने से, तता निर्गुंडी के 20-50 मिली लीटर काड़े में 1-5 मिली लीटर अरंडी का देल डाल कर पीने से लाब होता है, सुहागे को पीस कर लगाने से रक्त का बेना तुरंत बंद होता है, तता घाव शीगर भर जाता है, अरंडी के बीजों की गिरी को पीस कर उसकी पुल्टिस बांधने से, अत्वा आम की गुठली या नीम या अनार के पत्तों को पानी मे गर्म करके पुल्टिस बनाकर लगाने से फोड़ा पक कर फूर जाता है। अरंडी के तेल में आम के पत्तों की राक मिलाकर लगाने से लाब होता है। तूहर के पत्तों पर अरंडी का तेल लगाकर गर्म करके फोड़े पर उल्टा लगाएं इससे सब मवाद निकल जाएगा घाब को भरने के लिए दो तीन दिन सीधा आपको लगाना है अब अगर किसी को गंडमाला की गांठे हैं तो क्या करना है जरा देख लीजिए गले में कंदे गर्दन गले और जांगों के मूल में छोटे छोटे वेर जैसी अत्वा बड़े वेर जैसी बहुत सी गांठे हैं जो बहुत दिनों में धीरे धीरे पकती हैं उन गांठों की हार माला को गंडमाला कहते हैं और ऐसी गांठे कंट पर होने से कंटमाला कही जाती हैं इस बीच आप कफ को बढ़ाने वारे पदार्थ बिलकुल ना खाएं अब आपके कांक फोड़ा हो जाता है बगल में कांक में उसके लिए क्या करना है उसके लिए आप कुछले को बारी पीस कर पानी में थोड़ा गरम करके उसका लेप करने से या अरंडी का तेल लगाने से या गुड़ गुगल और राई का चून समान मातरा में लेकर पीस कर थोड़ा पानी मिलाकर गरम करके लगाने से कांक फोड़े में लाब मिलता है दोस्तो आयरवेद समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताये गए इन उसके वैद्दियों की राय के मताविक होत हुक हुआ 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 कै worksmen